बरखा बरखा जी, शैलेंद्र जी, चर्चिल जी, शुरू करते हैं आज का सेशन। और जैसा कि हमारी फर्स्ट क्लास है, इसलिए हम बातचीत करेंगे आपके साथ आज सिलेक्शन मेथड पे, data सिलेक्शन एंड बात करेंगे एड्रेसिंग system के बारे में। देखिए, पहली क्लास है तो पहली क्लास में हम data सिलेक्शन क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे रीजन है। देखिए, Excel के अंदर में कोई भी फीचर्स, कोई भी ऑप्शंस या कोई भी वर्क को प्रोसेस करने के लिए जरूरत होती है सिलेक्शन की। जब तक आप data को सिलेक्ट नहीं कर पाएँगे तब तक आप जो है कोई भी फीचर्स को वर्क नहीं कर सकते। एग्जाम्पल के लिए जैसे आपको कॉपी करना है तो नीड टू data सिलेक्शन, आपको पिवट लगाना है, फिल्टर लगाना है, चार्ट लगानी है, फॉर्मेटिंग करनी है, कुछ भी करना है तो data सिलेक्शन जरूरी है। अब data सिलेक्शन में क्या चीज सीखने के लिए है? देखिए, जब लार्ज data होता है तो सिलेक्ट करने में लगता है टाइम और साथ में दिक्कत भी होती है ताकि पूरी तरह से सिलेक्शन कर सके। इसलिए सिलेक्शन के कुछ Tricks है जो कि आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जो data आपके सामने दिख रहा है, इसको अगर माउस से सिलेक्ट करें तो जाहिर सी बात है आप लोग क्लिक करते हुए माउस को होल्ड रखते हुए नीचे की तरफ लाते हैं और आपका data सिलेक्ट हो जाता है। लेकिन इसी चीज को आप ऐसे भी कर सकते हैं कि स्टार्टिंग में क्लिक करें, अपने कीबोर्ड का शिफ्ट की होल्ड करें और सबसे लास्ट में यहां आ जाए। सिलेक्ट हो गया, इस पे क्लिक करें, शिफ्ट को होल्ड रखें और लास्ट में क्लिक करें, लास्ट में क्लिक करें, शिफ्ट के साथ होल्ड रखें, ऊपर क्लिक कर लें। होता क्या है कि आप यहाँ कर्सर आपकी है, जब यहाँ पे क्लिक करता हूं मैं के सिक्स पे तो कर्सर मूव होता है, लेकिन अगर मैं शिफ्ट की को होल्ड रख के क्लिक करूं तो कर्सर मूव नहीं होगा, कर्सर जो है सिलेक्ट होगा। अब कीबोर्ड की बात करें तो जनरली हम लोग कंट्रोल ए करते हैं। कंट्रोल ए क्या करता है? कंट्रोल ए आपका data को सिलेक्ट करता है, सिलेक्टर को, data को सिलेक्ट करता है, वो भी करेंट रीजन, करेंट रीजन को सिलेक्ट करता है। करेंट रीजन मतलब यह है कि बीच में अगर आपका कोई ब्लैंक हुआ तो सिलेक्ट जो है सिर्फ ऊपर का data ही सिलेक्ट होगा।
ठीक है, नीचे का data सिलेक्ट नहीं होगा। तो ब्लैंक अगर पूरी तरह है तो अगर किसी भी सेल, रो के किसी भी सेल में अगर कुछ टाइप है तब ये आपका data कंट्रोल ए करने पे पूरा सिलेक्शन कर लेगा। उसी तरह से कॉलम है, अगर हमने कॉलम को सिलेक्ट करके कंट्रोल प्लस किया तो आपका data कंट्रोल ए होने पे इससे पहले ही सिलेक्ट होगा, इसके बाद नहीं होगा, पूरी तरह ब्लैंक है तो। एक प्रॉब्लम ये है। अब दूसरी चीज है कि आप दो बार कंट्रोल ए करते हैं तो पूरी की पूरी शीट सिलेक्ट होगी। अब ये चीज जान लीजिए कि हम कंट्रोल ए जो कर रहे हैं, एक्चुअली में जो कंट्रोल ए है किस फीचर को ट्रिगर करता है। तो आपके यहाँ फाइंड एंड सिलेक्ट के अंदर गो टू ए स्पेशल, इसी के अंदर होता है करंट रीजन, और इसी करंट रीजन को ट्रिगर करता है जब आप कंट्रोल ए करते हैं और आपका data सिलेक्ट हो जाता है। अगर आपके data में इस तरह के फालतू चीज भी लिखी है वो भी आपका data सिलेक्ट हो जाता है जब आप सिलेक्ट करते हैं तो। तो यहाँ पे हम लोग जो है कर्सर मूव करने की बात करते हैं कि अगर आप नॉर्मल कर्सर मूव करते हैं तो यहाँ आता है, लेकिन यहीं पे आप कंट्रोल के साथ डाउन एरो यूज करोगे तो सबसे लास्ट में आएगा। कंट्रोल के साथ down arrow, left up right करने से भी कर्सर इधर उधर मूव होता है। लेकिन इसी में मैं कंट्रोल के साथ शिफ्ट को यूज करूं और right arrow down arrow तो data select हो जाएगा। तो इसका यूज कब होता है? जब आपके data में ऐसे कुछ फालतू फालतू के data डले हैं, लेकिन जब आप कंट्रोल ए करते हैं तो फालतू data भी सिलेक्ट हो जाता है। आपको सिलेक्ट उतना ही करना है जितना आपका हेडिंग है। तो वहां पे control shift right arrow and down, down arrow करते ही आपका data सिलेक्ट हो जाता है। आप लोगों के पास अगर किसी तरह के डाउट्स हैं तो मुझे पूछ सकते हैं आप लोग, क्योंकि आप लोग अभी लाइव है तो मुझसे जो भी पूछना है पूछ सकते हैं। बरखा जी, चर्चिल जी, शैलेंद्र जी को डाउट इसमें?
No sir, all good.
No sir.
Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं।
All good sir.
अब यहाँ पे ये हो गई हमारी। अब बात होती है हमारे पास कीबोर्ड, कीबोर्ड के अंदर में आपके पास होम और एंड होता है। अगर आप एंड की प्रेस करते हैं तो नीचे देखिए एंड मोड आपका एक्टिवेट हो जाता है। एंड मोड आपका एक्टिवेट हो जाता है। जब मैं एंटर प्रेस करूँगा तो कर्सर data के लास्ट में चला जाएगा उस पर्टिकुलर रो के अंदर। लेकिन एक छोटी सी दिक्कत आप यहाँ देख पा रहे हैं कि data का लास्ट तो I one पे है, एल वन पे क्यों कर्सर जा रहा है? अब यहाँ एक समझने वाली बात यह है कि एंड का मतलब होता है एंड ऑफ द data, मतलब कि end of the used cell. तो जितने सेल, जितने कॉलम आपने या रो आपने यूज किए हैं ना, उसको यूज सेल मांग लेगा और जब एंड क्लिक करेंगे तो वो लास्ट में जाएगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे एंड बटन दबाया, एंड पे प्रेस कर दिया तो यह एंड में आ गया। उसी तरह से होम बटन प्रेस करेंगे तो होम पे आ जाएगा। और इसी तरह से कंट्रोल शिफ्ट के साथ एंड प्रेस करते हैं तो आपका पूरा यूज किया हुआ सेल सिलेक्ट हो जाएगा। और किसी आपने स्टार्ट लास्ट में कर कर्सर आपका गया हुआ है तो कंट्रोल शिफ्ट होम करेंगे तो आपका कर्सर ऊपर आ जाएगा। ओके, एक छोटी छोटी चीजें थी जो कि मुझे लगा कि आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने चीजें बताई। अब इसमें एक चीज और आता है, मल्टीपल शीट को कैसे सिलेक्ट किया जाए। जैसे मैंने एक नई फाइल यहाँ पे जनरेट की है और फाइल के अंदर बहुत सारे सीट्स हैं और मैं चाहता हूँ सीट के हर सेल पे एक नंबर, एक डेट लिखना। मान लीजिए कि ए टू पे मैं चाहता हूँ डेट टाइप करना, A two and B two पे, लेकिन हर सीट पे। तो जनरली आप क्या करेंगे कि पहले आप एक सीट के ऊपर data को टाइप करेंगे, then copy and paste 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 paste. तो उससे अच्छा है कि आप शिफ्ट को होल पहले, सबसे पहले शुरुआती सीट वन पे आ जाएं और अपने कीबोर्ड का शिफ्ट की को होल्ड करें और लास्ट वाले सीट पे क्लिक कर दें। ऐसा करने से आपका सीट पूरी तरह से सिलेक्ट हो जाएगा और ऊपर में ग्रुप लिखा हुआ आएगा। आप जो भी आप करेंगे हर शीट के उसी लोकेशन पे होगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे डेट डाला और यहाँ पे आज की करंट डेट डाल दी, आप देखेंगे कि हर शीट पे वही आ रहा है।
लेकिन मुझे हर सीट पे नहीं चाहिए, किसी सिलेक्टेड सीट पे चाहिए, दो चार सिलेक्टेड सीट पे चाहिए। तो उस केस में आप कंट्रोल को होल्ड करें, शिफ्ट को नहीं, कंट्रोल को होल्ड करें और जिस सीट पे आपको सिलेक्ट करके कुछ करना है उस पे क्लिक कर दे, वो सीट आपका हाईलाइट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे टाइम लिखा और देखेंगे टाइम सीट सिक्स, सीट टू और सीट वन पे होगा। अब मुझे इस ग्रुप को हटाना है तो किसी भी अनसिलेक्टेड शीट पे क्लिक करेंगे, आपका ग्रुप हट जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो जैसे सीट को ग्रुप कर रहा है ऐसे हम data को भी ग्रुप कर सकते हैं। जैसे कि अगर मुझे इसमें से कुछ सिलेक्टेड सेल चाहिए तो हम कंट्रोल को होल्ड करके जहां भी क्लिक करेंगे वो सेल हमारा सिलेक्ट हो जाएगा। अब मैं इसके ऊपर फॉर्मेटिंग करूं, डिलीट करूं, जो करना कर सकता हूं, बट कॉपी नहीं कर सकता। मल्टीपल सिलेक्टेड सेल अगर सीक्वेंस में नहीं है तो आप उस एरिया को कॉपी नहीं कर सकते हैं। कॉपी करने के लिए आपको जरूरत है एक सीक्वेंसली सिलेक्ट करने का। जैसे कि ए वन का ए वन का सिलेक्ट किए हुए हैं तो हम सारे कॉलम का वन ही सिलेक्ट करेंगे, तब हम इसको कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ एक ध्यान रखिएगा, आप कॉपी कीजिएगा अलग अलग, बट जब पेस्ट कीजिएगा तो इकट्ठा पेस्ट होगा। अब जैसे कि मुझे अगर तीन रो चाहिए तो मैं ए से लेके थ्री कर दिया और सी के भी तीन, तो आपको सी कॉलम में सिलेक्ट करना चाहता हूं तो सी के भी हमें तीन कॉलम ही सिलेक्ट कर, तीन रो ही सिलेक्ट करने पड़ेंगे, तीन सेल ही सिलेक्ट करना पड़ेगा। पर जिस कॉलम में सिलेक्ट करूंगा तीन, अगर इसमें तीन है तो जितना भी कॉलम सिलेक्ट करना चाहता हूं सारे में तीन ही होनी चाहिए, तब कॉपी होगा। अब ऐसा नहीं है कि मैंने तीन ए को सिलेक्ट कर लिया और अब मैं डी में जो है तीन ही सेल यहाँ सिलेक्ट कर रहा हूँ नीचे की तरफ। अब बोलेंगे तो यहाँ तीन है इसलिए इसमें भी तीन किया, तो आप कॉपी नहीं कर सकते। तीन होना चाहिए सेम रो के अंदर, तब आप मल्टीपल सेल को सिलेक्ट कर सकते हैं। Barkha ji, Churchill ji, Surendra ji, any doubts?
No sir.
No sir.
No sir.
चलिए, अभी अभी आपने देखा मैंने बहुत सारे शॉर्टकट्स का यूज किया। हमने बताया control down arrow, up arrow, home and ऐसे बटन्स के बारे में बताया आपको मैं। अब बात ये आती है कि क्या हम, क्या हम एक शॉर्टकट का पूरा लिस्ट निकाल सकते हैं?
और निकालेंगे क्यों, जरूरत क्या है शॉर्टकट की? जैसे कि मैंने बताया कि हर शॉर्टकट का एक अपना ऑप्शंस होता है, तो हम ऑप्शन यूज कर लेंगे, माउस यूज कर लेंगे। देखिए ऐसा सर्वे में पाया गया है कि अगर आप कीबोर्ड से ज्यादा काम करते हैं, माउस को कम उपयोग करते हैं, तो आपकी स्पीड 30% तक बढ़ सकती है, ऐसा मैं भी समझता हूं। अब चर्चिल जी, मान लीजिए कि आप किसी इंटरव्यू में गए और इंटरव्यूअर ने आपसे कुछ काम करने के लिए बोला, आपने कीबोर्ड उठाया और खट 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 इस तरह से आवाज आ रही है, तो सामने वाले के ऊपर एक अलग इंपैक्ट पड़ेगा कि ही हैज एक्सपीरियंस, because shortcut रट्टा मारने से तो आता नहीं है, प्रैक्टिस करने से आता है।
यस।
तो सामने वाला बंदा समझ जाएगा कि इसके पास Excel की कमांड अच्छी खासी है, समझे?
यस।
अब इसमें आगे बढ़ते हैं।
ये कौन सा वर्जन है आपके पास Excel का?
मेरा है office 365 लेटेस्ट वर्जन। अब इसमें हम बात करते हैं शॉर्टकट्स के लिए आपको गूगल पे जाने की जरूरत नहीं है। ऊपर आपके सामने दिख रहा है सर्च का ऑप्शंस, या आप अपने कीबोर्ड का F1 press करते हैं तो साइड में ये आपके पास Excel help आ जाता है, यूजर मैनुअल। अब बंदे बोलते हैं सर हम तो गूगल पे जाकर सर्च कर लेते हैं, बट क्या है कि गूगल पे दी गई information 100% करेक्ट होगी इसकी गारंटी नहीं है। रीजन, गूगल पे दी गई चीजें हम जिससे आप जैसे लोग आर्टिकल, वेबसाइट्स और चीजों पे डालते हैं, जिनका मेन मोटिव होता है वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक को लाना, तो प्रूफ रीड नहीं है, गलत भी हो सकता है। लेकिन Excel help में दी गई हर एक information माइक्रोसॉफ्ट द्वारा वेरीफाइड है। तो यहीं पे हम सर्च, शॉर्ट, सर्च करते हैं शॉर्टकट और एंटर प्रेस करते हैं। तो जैसे गूगल पे सर्च करने में सर्च रिजल्ट आता है, ऐसे यहाँ भी आपको सर्च रिजल्ट आएगा। तो शॉर्टकट सर्च भले स्पेलिंग मिस्टेक हो लेकिन वो पकड़ लेता है। देखा हमने स्पेलिंग मिस्टेक कर दिया था फिर भी उसने पकड़ लिया। अब इसके अंदर आपके पास सारे शॉर्टकट अवेलेबल है, है? करेक्ट?
Yes sir.
अब बात आती है क्या इसको हम संस्कृत की श्लोक के तरह, या बचपन में हम लोग कविता रटते थे ना, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, क्या इसी तरह रट्टा मार ले?
नहीं, रट्टा मारने से नहीं होगा। जैसे आपको एंटर प्रेस करने के लिए या कंट्रोल सी करने के लिए कीबोर्ड पे देखना नहीं पड़ता है, सोचना नहीं पड़ता है, आपका हाथ ऑटोमेटिकली एंटर पे चला जाता है। क्यों? क्योंकि आपने उसको इतना यूज किया है कि आप हैबिचुअल हो गए। तो सेम चीज आप जो है बाकी की के साथ भी करेंगे तो सारे लोकेशन, सारे कीवर्ड्स आपके दिमाग में फिट हो जाएंगे। और इसके लिए चाहिए प्रैक्टिस। तो प्रैक्टिस करने का तरीका क्या है? देखिए, हम हर स्टूडेंट को बताते हैं कि प्रैक्टिस करने के लिए सबसे बेटर तरीका है कि आपके पास कुछ ऐसा टाइम होगा पाँच दस मिनट का या एक घंटे का office में, जहां पे आपके पास काम कम होगा या होगा तो उसकी डेडलाइन नहीं होगी कि मुझे अभी भेजना है। और ऐसा इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि आपके पास जो, अ, जो शुरुआत में जो होगा तो स्लो होगा आपका काम, काफी स्लो वर्क करेगा। तो वहां पे हम इस चीज का ध्यान रखेंगे कि स्लो जो वर्क कर रहा है उसको, जिससे आपके काम पे इफेक्ट ना पड़े, तो उस टाइम पे आप जो है कीबोर्ड का यूज करें, माउस का यूज ना करें, मतलब कि माउस का बहिष्कार कर दें। ठीक है,
सर।
धीरे धीरे आपका घंटा दो घंटा आपके office आवर में बदल जाएगा। अब यहाँ पे आगे एक चीज और, और भी आती है कि क्या हम शॉर्टकट के अलावा और भी चीजें सर्च कर सकते हैं Excel help में? जी हाँ, जैसे कि लिमिटेशन, मुझे पता करना है कि किस फीचर का क्या लिमिट्स है, तो L I M I T S limits हमने डाला और एंटर प्रेस किया, एक्सेलिफिकेशंस एंड लिमिट्स पे क्लिक कर दिया। ठीक है, अब यहां देखिए लिमिटेड बाय अवेलेबल मेमोरी दस लाख रो, ये पूरा आपको दिख रहा है। आप लोग इस लिमिट को एक बार स्टडी कर लीजिएगा। अब ऐसा क्यों कर रहा हूं, देखिए कभी-कभी इसकी जरूरत पड़ जाती है। जैसे कि कॉलम की विड्थ 255 कैरेक्टर, मतलब किसी भी कॉलम को आप कितना बड़ा कर सकते हैं तो 255 कैरेक्टर तक बड़ा कर सकते हैं। जैसे 49 है ना, इसी तरह से 258 कैरेक्टर तक बड़ा कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आप VBA micro Programming use कर रहे हैं और VBA micro Programming से आपको Excel में रिमार्क्स डलवाना है और रिमार्क्स थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, इसलिए आप चाहते हैं कि, कि कॉलम की साइज थोड़ी सी बड़ी हो। तो आपने क्या किया, कोड डाल दिया कि कॉलम विड्थ इक्वल टू 500, बट ये 500 आपकी लिमिट से तो बाहर है, एरर देगा। अब एरर आपको समझ में नहीं आएगा तो दिक्कत होगी, लेकिन जब इस आर्टिकल को आप पढ़े रहेंगे तो आपका दिमाग में आइडिया आ जाएगा कि ओ ये तो लिमिट्स की दिक्कत हो सकती है।
सेम उसी तरह से कितने करेक्टर डाल सकते हैं एक सेल में। अब कुछ लोग बोलते हैं, पूछते हैं हमसे कि हम एक इफ़ के अंदर कितने इफ़ लगा सकते हैं। अब देखिए, इसकी कोई लिमिट जो है डिफाइन नहीं है, लेकिन जब तक फॉर्मूला का करेक्टर बत्तीस हजार सात सौ सड़सठ से ऊपर नहीं जाता है तब तक आप इसके अंदर करेक्टर फॉर्मूलेज डाल सकते हैं। ठीक है, उसी तरह से बाकी चीजें भी कर सकते हैं, जैसे कि आपको कंडीशनल फॉर्मेटिंग के बारे में जानना है तो एक तो कर्सर रखते हैं इसके बारे में आपको उसकी <coughs> शॉर्ट information आ जाती है। उसके अलावा टेल मी मोर पे क्लिक करेंगे तो एक नई help सीट खुल के आएगी और यहाँ पे आप जो है कंडीशन फॉर्मेटिंग से रिलेटेड सारे माने कि एग्जांपल्स डिफरेंट डिफरेंट एंगल से जो दिया हुआ है आप देख सकते हैं। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि किसी भी फीचर्स के बारे में जानने के लिए अगर आपको गूगल पे जाना पड़ रहा है तो एक बार गूगल से पहले Excel help पे आ जाए। अब Excel help पे समझ में आ गई तो ठीक है, नहीं समझ में आई देन गूगल पे जाइए, ताकि आप आपका जो अंदाजा सही हो कि हाँ जो गूगल पे जो information दी गई है कि वो करेक्ट है, क्योंकि सिमिलर टू Excel help है। अगर डिफरेंट हुआ, अब Excel help बोल रहा है आपको अगर two plus two equal to four होता है, गूगल बोला है two plus two equal to five होता है, तो किस पे बिलीव करेंगे? Excel help पे ना क्या?
Yes sir.
तो इसका Excel help का ध्यान रखेंगे। तो शॉर्टकट्स, अब देखिए मैं शॉर्टकट्स के बारे में पहली क्लास में आपको बता देता हूं, क्योंकि आगे आने वाली क्लासेस में मैं शॉर्टकट का इस्तेमाल नहीं करता हूं और मोस्टली बच्चे पूछते हैं कि इसका शॉर्टकट क्या होगा। अब मुझे शॉर्टकट इस्तेमाल करना करने के पीछे मेरी मजबूरी है, क्योंकि आप लोग मेरा कीबोर्ड नहीं देख पा रहे। अब कोई चीज बताने के फ्लो में मैंने शॉर्टकट यूज कर लिया और आपको पता ही नहीं चला कि ये जो इफेक्ट आया किस चीज से आया, तो दिक्कत हो जाएगी। इसलिए मैं 95% माउस ही यूज करता हूं। ठीक है,
Yes sir.
अब बात करते हैं एड्रेसिंग system के बारे में। देखिए Excel के अंदर में हर सेल का एक एड्रेस होता है। जैसे हमने क्लिक किया तो A one, A column and one number row, तो हर सेल का अपना एक एड्रेस होता है। और एड्रेस होने के पीछे रीजन ये है कि इसकी कैलकुलेशन, आपके सामने मैंने कर्सर रखा, अब मुझे इस पे मान लीजिए कुछ कैलकुलेशन करनी है, मतलब कुछ ऐड करना है, तो इक्वल हमने इसको सिलेक्ट किया और प्लस ट्वेंटी कर दिया, क्योंकि मुझे हर नंबर में ट्वेंटी ऐड करना है, तो ट्वेंटी करके मैं नीचे की तरफ ड्रैग कर देता हूं, तो आप देख सकते हैं हर सेल में ट्वेंटी ऐड हो गया। तो इसमें एक खासियत हुआ कि मैंने फॉर्मूला सिर्फ एक सेल पे लगाया और नीचे ड्रैग किया, तो जो हमारा एड्रेस है ए टू, यहाँ पे देखिए A three, A four, A five, दिख रहा है? इस तरह से हमारा अपग्रेड होता गया, तो चेंज होता गया। लेकिन ये तो बड़ी अच्छी चीज है। अगर इमेजिन कीजिए कि आपको हर एक सेल पे फॉर्मूला लगाना होता तो काफी ज्यादा प्रॉब्लम होती। तो यहाँ पे हमने अगर एक छोटी सी चेंजिंग हो जाए कि मैंने डी पे ट्वेंटी लिख दिया, यहाँ पे देख सकता है आपको, मैंने डी वन पे ट्वेंटी लिख दिया। अब मुझे प्लस करने हैं A two plus D one, A two plus D one, तो रिजल्ट आपका वन जीरो फाइव आ जाएगा। लेकिन जैसे नीचे ड्रैग करेंगे आपका क्या हो जाएगा, ए टू ए थ्री हो जाएगा। और जो कि चाहिए मुझे, क्योंकि मैं एटी फाइव थर्टी सिक्स को ऐड करना चाहता हूँ, बट डी वन हमारा डी टू हो गया। अब डी वन में तो वैल्यू है, डी टू पे तो वैल्यू ही नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, डी वन को डॉलर साइन लगा के फिक्स कर देंगे, फिर इसको नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे। अब देखिए डी वन हमारा फिक्स रहा, इसमें किसी तरह का चेंजिंग नहीं हुआ, राइट। लेकिन इसी को आगे मैं करता हूं, सी पे किया तो देखिए डी जो है ई बन गया, क्योंकि मैंने डॉलर साइन नंबर के आगे मतलब कि रो के आगे लगाया। तो टॉप टू डाउन अगर मैं करता हूं तो वर्क करेगा, लेफ्ट टू राइट में वर्क नहीं करेगा। आप चाहते हैं कि लेफ्ट टू राइट भी आपको फ्रीज करना है, एब्सोल्यूट करना है, तो आप डॉलर साइन यहां भी लगा दीजिए। ओके, तो ये थी आज की हमारी कहानी जो कि आपके साथ हमने डिस्कस किया।
Yes.
कल हम बात करेंगे मैथमेटिकल कैलकुलेशन के ऊपर।